जय हिंद everyone, very warm welcome to all of you. So कैसे हैं आप सभी? आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है करंट इन शॉर्ट की इस छोटे से वीडियो में, जिसमें हम लोग पाँच से दस मिनट में करंट अफेयर के जो इंपॉर्टेंट मुद्दे होते हैं उन्हें कवर करने की कोशिश करते हैं। आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, करंट अफेयर एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट बनता जा रहा है और करंट अफेयर के लिए मेरे तरफ से दो इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं। पहला करंट इन शॉर्ट, जिसमें जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मुद्दे होते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, उसे पाँच से दस मिनट में कवर करते हैं और हर मंडे को हमारे एक वीकली करंट अफेयर का शो आता है। अगर आप इन दो दोनों चीज़ों को प्रॉपर वे में कवर करते हैं तो यकीन मानिए किसी भी एग्जाम का करंट अफेयर का जो है नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन आपके सही होने वाले हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं बिना वक्त जाया किए हुए। मुद्दा निकल कर आ रहा है डिमांड फॉर भील स्टेट। भील प्रदेश की मांग की जा रही है, जो भील जनजाति के साथी हैं लगातार आंदोलन चला रहे हैं भारत के चार राज्यों, जहां पे ठीक-ठाक भील पॉपुलेशन रहती है, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र एंड मध्य प्रदेश। इन चार राज्यों के लगभग बताए जा रहे हैं अभी के लिए कि 49 डिस्ट्रिक्ट्स हैं जिन्हें अलग कर एक अलग भील प्रदेश की मांग की जा रही है। तो हम लोग इसे डिटेल में कवर करने वाले हैं, क्या-क्या कवर करेंगे। सबसे पहला कि आखिरकार ये भील प्रदेश चर्चा में क्यों है, किस तरह इस आंदोलन की शुरुआत होती है, भील प्रदेश की मांग कब से शुरू हुई है, इसे हमें डिस्कस करना है, मांग के क्या कारण है, क्यों ऐसे अलग स्टेट की मांग समय-समय पर की जाती है भील कम्युनिटी के द्वारा, तो भील प्रदेश के मांग के कारण को यहाँ पे समझेंगे। इसके अलावा क्या-क्या आलोचना की जा रही है एक जाति या सामुदायिक आधार पर एक अलग राज्य बनाने की, तो मांग की कुछ आलोचना के बिंदु भी हम लोग यहाँ पे देखेंगे। साथ ही साथ भील प्रदेश के अलावा देश के और कौन-कौन से ऐसे रीजन हैं जहां से समय-समय पर अलग-अलग राज्य बनाने की मांग उठती रहती है, तो कौन-कौन से वो क्षेत्र हैं, उनमें से एक मध्य प्रदेश का भी एक क्षेत्र है विंध्य प्रदेश। आप लोगों ने सुना होगा कि मध्य प्रदेश में भी विंध्य प्रदेश के गठन की मांग समय-समय पर की जाती रही है। इसके अलावा जो हमारे exam exam point of view के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि, कि क्या वो प्रोसीजर है एक नया स्टेट, एक न्यू स्टेट एस्टैब्लिशमेंट की क्या पूरी की पूरी प्रक्रिया है, किस आर्टिकल के तहत ये पूरा का पूरा काम किया जाता है एक नए राज्य बनाने की, उसकी चर्चा हम लोग करने वाले हैं और ये हमारे लिए एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। लास्ट में आप सभी के लिए क्वेश्चन भी रहेगा, बट आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दूं, Aakar IAS के प्लेटफॉर्म पर इंग्लिश मीडियम का प्री कम मेंस जो बैच है उसके एडमिशन ऑनगोइंग है। इस बैच की टाइमिंग रहती है सुबह के आठ बजे।
इसके अलावा 4 जुलाई और 8 जुलाई से दो मेंस की कैश क्लासेस स्टार्ट हुई हैं। जो 4 जुलाई से मेंस का एक बैच स्टार्ट हुआ है, उसमें जो नई यूनिट्स हैं, जो न्यूली एडेड यूनिट्स हैं, नए सिलेबस में जो नई इकाइयां जोड़ी गई हैं, केवल उन्हें ही कवर कराया जा रहा है। इस बैच की टाइमिंग रहती है दोपहर के डेढ़ बजे। तो मेरे कुछ ऐसे दोस्त जो उन्होंने ओल्ड सिलेबस जो है मेंस का बहुत अच्छे ढंग से कवर कर लिया है, उन्हें केवल नई इकाइयों को ही कवर करना है, तो आप इस बैच से जुड़ सकते हैं। इसके अलावा 8 जुलाई 2024 से कंप्लीट मींस का एक बैच स्टार्ट हुआ है, पूरे सिलेबस का बैच स्टार्ट हुआ है, जिसकी टाइमिंग है दोपहर के ढाई बजे। 15 जुलाई से एक प्रीलिम्स का बैच स्टार्ट हुआ है। इसके अलावा 29 जुलाई 2024 से प्री कम मेंस का एक बैच स्टार्ट हुआ है। इसकी टाइमिंग भी सुबह के आठ बजे है, 15 जुलाई से प्रीलिम्स के बैच की, और 29 जुलाई से जो स्टार्ट होने वाला है उसकी भी टाइमिंग है सुबह के आठ बजे। इसके अलावा ट्वेल्थ पास आउट स्टूडेंट्स के लिए थ्री इयर्स फाउंडेशन बैच भी ऑलरेडी ऑनगोइंग है, एडमिशन अभी भी इसमें ओपन रखे गए हैं। तो शुरू करते हैं बिना वक्त जाया किए हुए। अलग-अलग न्यूज चैनल्स ने इसे कवर किया हुआ है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस न्यूज कटिंग में बताया गया है कि tribe, tribal demands new state Bhil Pradesh by breaking Rajasthan, Gujarat and two other state, यानी राजस्थान, गुजरात, इसके अलावा दो और राज्य मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र, इन चार राज्यों से <coughs> जो भील डोमिनेटिंग एरिया है, भील डोमिनेटेड एरिया है, उन्हें अलग कर एक नए भील प्रदेश के मांग की बात लगातार सामने आ रही है। इसके अलावा यहाँ पे भी देख सकते हैं, राजस्थान के बांसवाड़ा जिला में एक जगह है जो कि भील समुदाय के लिए काफी पवित्र, एक तरह से तीर्थ माना जाता है, मानगढ़ धाम। और मानगढ़ धाम से उठी भील प्रदेश बनाने की मांग महरैली, महरैली में जुटे चार राज्य आदिवासी नेताओं ने रखी यह मांग। लगातार जो ट्राइबल लीडर्स हैं वो इस मांग को राज्य सरकार के माध्यम से संघ तक, यूनियन तक, क्योंकि आप सभी को पता है कि नए राज्य को बनाने की जो पावर है वो पार्लियामेंट में होती है, तो केंद्र सरकार तक इस मांग को लगातार सामने रखा जा रहा है। इसके अलावा यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, why members of the Bhil tribe have again demanded a separate Bhil Pradesh. यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, तो लगातार लंबे टाइम से सुर्खियों में बने हुए हैं और लंबे टाइम से एक आंदोलन भी शुरू हो, हो रखा है राजस्थान में, जहां इन चार राज्यों के जो ट्राइबल लीडर्स हैं, जो जनजाति समुदाय के लोग हैं, वो इकट्ठे हैं और एक तीव्र मांग बताई जा रही है एक नए प्रदेश की। ठीक है, तो समझते हैं इस पूरे मुद्दे को। सबसे पहले चर्चा में क्यों है, आप सभी को पता ही चल गया कि हाल ही में भील समुदाय ने <coughs> सॉरी राजस्थान और पड़ोसी राज्यों में एक अलग भील प्रदेश के गठन की मांग की है। चार राज्य कौन-कौन से हैं साहब? राजस्थान हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, महाराष्ट्र हो गया और ये चौथा राज्य गुजरात। इन चार राज्यों के लगभग उनचास ज़िले बताए जा रहे हैं 49 ज़िले हैं, भील डोमिनेटेड डिस्ट्रिक्ट्स हैं, इनको अलग करके अलग भील प्रदेश की मांग की जा रही है। यहाँ पे आप देख भी सकते हैं, भारत का ये जो पूरा का पूरा ये वाला एरिया है, जहाँ पे यहाँ पे मध्य प्रदेश आ गया, नीचे की तरफ़ महाराष्ट्र है, यहाँ गुजरात से बाउंड्री शेयर होती है और राजस्थान। इन चार राज्यों के 49 ज़िले को अलग करके एक अलग भील प्रदेश की जो है मांग इनके द्वारा की जा रही है। समझ में आ गई बात? अब सब सवाल ये उठता है कि आखिरकार ये मांग क्यों की जा रही है और मांग कब से शुरू हुई है? सबसे पहले एक अलग भील प्रदेश बनाने की, अलग भील प्रदेश के गठन की जो मांग साल 1913 में शुरू हुई थी 1913 में। और 1913 में आप सभी को पता है इंडिया इंडिपेंडेंट नहीं हुआ था, हम ब्रिटेन की कॉलोनी हुआ करते थे, तो अंग्रेज़ी गवर्नमेंट से जो है ये मांग 1913 में की गई थी। एक नेता आते हैं, ट्राइबल लीडर हैं, जनजा, <laughs> जनजाति कार्यकर्ता हैं, सोशल रिफॉर्मर थे, गोविंद गिरी बंजारा साहब। और गोविंद गिरी बंजारा साहब के द्वारा इस आंदोलन की पहली नींव 1913 में राजस्थान के बांसवाड़ा के मानगढ़ हिल से रखी गई थी। एक लंबा आंदोलन चला था और इस आंदोलन को अंग्रेज़ों के द्वारा बुरी तरह से सप्रेस किया गया, जिसमें बताया जाता है लगभग 500 1500 जो ट्राइब्स ट्राइब पर्सनालिटीज हैं, जो 1500 जनजाति व्यक्तित्व हैं, उनका निधन हुआ था। तो शुरुआत 1913 में होती है। किसने करा था? गोविंद गिरी बंजारा साहब ने। राजस्थान के मानगढ़ ज़िले से ये कहानी की शुरुआत होती है। 1500 जो है <coughs> जनजातियों का दुखद नरसंहार संहार जो है अंग्रेज़ी सरकार के द्वारा किया गया था। अब ये देख लेते हैं कि आखिरकार मांग के कारण क्या है। तो दो बड़े कारण बताए जाते हैं। सबसे पहला सांस्कृतिक और भाषाई एकरूपता। जो भील जनजाति है वो चार राज्यों में बटी हुई है। <coughs> सॉरी और चारों राज्यों की जनजातियों में कल्चरल सिमिलैरिटीज हैं, डायलेक्ट सिमिलैरिटीज हैं, भाषाई सांस्कृतिक समानता है, और वो जो समानता है चारों राज्यों की भील जनजाति में, उन्हें वो एकरूप करती है, यूनाइट करती है और एक अलग प्रदेश के गठन की मांग समय समय पर उठती आ रही है। इसके अलावा एक आधार उनके द्वारा यह भी दिया जाता है कि जो फजल अली कमीशन बना था, जो फजल अली आयोग था, उसने भी कहा था कि भैया भाषाई और सांस्कृतिक एकरूपता को नए राज्यों का गठन आधार बनाया जा सकता है। हालाँकि फजल अली आयोग ने यह भी कहा था कि इन पे ऊपर जो प्रायोरिटी है वो एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस को दिया जाना चाहिए, प्रशासनिक जो है सुविधाओं को ध्यान देना चाहिए। केवल ऐसा नहीं होना चाहिए कि केवल भाषाई और सांस्कृतिक आधार पर आप एक नए राज्य को बना दें, वहां पे आप प्रशासनिक सुविधा को ना देखें। तो पहले हमें प्रशासनिक सुविधा को देखना है और प्रशासनिक सुविधा अगर ठीक है, अलग राज्य बनाने से प्रशासनिक दिक्कतें नहीं आ सकती हैं, तो आप नए राज्य बनाने के लिए भाषाई और सांस्कृतिक एकरूपता का आधार बना सकते हैं। तो भील समुदाय के द्वारा सबसे बड़ा जो तर्क है वो ये भी दिया जाता है कि भैया फजल अली आयोग ने खुद ही कहा है कि आप भाषाई यानी जो लैंग्वेज डायलेक्ट बेसिस पर और कल्चरल यूनिटी के आधार पर आप एक नया राज्य बना सकते हैं। तो हमें इन चार राज्यों की जो भील कम्युनिटी है, भील समुदाय में भाषाई और सांस्कृतिक लगभग पूरी तरह से सिमिलैरिटीज हैं, तो हमारे लिए आप क्या करें, चार राज्यों के उनचास जिलों को अलग करके एक अलग से भील प्रदेश को बना दे।
इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि राजनीतिक रूप से हमेशा हाशिए पर रही है ये जनजाति, इनकी उपेक्षा होती रही है। बताया जाता है कि जनजाति नेताओं का दावा है कि मौजूदा राजनीतिक संरचनाएँ भील समुदाय की आवश्यकताओं और आकांक्षाओं को पूरी तरह से जो है फुलफिल नहीं कर पा रही हैं, उनकी उपेक्षा होती है, नजरअंदाज किया जाता है उनकी आवश्यकताओं पर, उनकी डिमांड पर। और इनका ये तर्क दिया जा रहा है कि अगर एक अलग से भील प्रदेश बना दिया जाएगा तो पूरी तरह से उनकी जो मांग है उसको सुना भी जाएगा। समझ में आ गई बात। अब देखते हैं मांग की आलोचना क्या है। तो सबसे बड़ा आलोचना यही की जा रही है कि सामाजिक विखंडन और अस्थिरता उत्पन्न हो सकती है। आप खुद सोचिए ना कि आज भील प्रदेश की मांग हो रही है, कल हो सकता है गोंडवाना से गोंड प्रदेश अलग मांग हो जाए, समझो कि समय समय पर होती भी रहती है, कई बार ये खबर भी देखने को मिलती है। कल गोंडवाना एक अलग प्रदेश की मांग बढ़ेगी, आज भील प्रदेश है, कल गोंडवाना प्रदेश है, ऐसे ब्राह्मण क्षत्रिय हर समाज जो है अपने एक अलग प्रदेश मांग जो है अलग प्रदेश के गठन की मांग करना शुरू कर देगा। तो इससे कहीं ना कहीं अस्थिरता उत्पन्न होगी, सामाजिक विखंडन उत्पन्न होगा और पूरी तरह से जाति आधार पर एक अलग प्रदेश की गठन जो है ये उचित भी नहीं लगता है, सामाजिक विभाजन को बढ़ावा देगा। तो ये दो बड़ी आलोचनाएँ की जा रही हैं भील प्रदेश की मांग की। पहला कि विखंडन और अस्थिरता उत्पन्न होगी और दूसरा <coughs> जो है सामाजिक विभाजन, सोशल डिवीजन को बढ़ावा मिलेगा। हर समुदाय, हर समाज का अपना एक अलग प्रदेश जो है गठन की मांग करेगा। अलग राज्य की समय समय पर देश के कोने से मांग उठती रही है। जैसे सबसे ज्यादा जो मांग उठती है वो विदर्भ राज्य की। अब ये जो विदर्भ है, महाराष्ट्र <coughs> सॉरी महाराष्ट्र का जो नागपुर रीजन है, नागपुर रीजन से और उसके आसपास के जिलों से लगातार मांग की जाती रही है कि हमें महाराष्ट्र से अलग कर दिया जाए और एक नए विदर्भ राज्य के गठन की जाए। इससे इसमें पूर्वी महाराष्ट्र के अमरावती और नागपुर संभाग शामिल होंगे। तो विदर्भ की मांग उठती रहती है समय समय पर एक अलग राज्य के रूप में। इसके अलावा बोडोलैंड प्रदेश की भी मांग उठती रहती है। उत्तरी असम से कहा जाता है, उत्तरी असम से बोडोलैंड वाले एरिया को अलग करके पूरा का पूरा एक प्रदेश बनाया जाए, तो विदर्भ की मांग <laughs> उठती है, बोडोलैंड की मांग उठती है। इसके अलावा नॉर्थ ईस्ट से गोरखालैंड हो गया, कुकीलैंड हो गया, बिहार यूपी के कुछ एरिया से मिथिला नाम के एक अलग प्रदेश की भी मांग उठती है। मध्य प्रदेश भी इससे अछूता नहीं है। मध्य प्रदेश का अगर आप कहें नॉर्थ ईस्ट, रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली, शहडोल, उमरिया, इन क्षेत्रों को अलग करके एक विंध्य प्रदेश के मांग भी लंबे टाइम से की जा रही है। आप सभी को पता होगा मैहर रीजन के एक पॉलिटिशियन है जो है, अगर मैं नाम गलत नहीं हूं तो नारायण त्रिपाठी करके उनका नाम है, वो एमएलए भी रही हैं, वो इस मूवमेंट को लीड कर रहे हैं आज की डेट में एक अलग विंध्य प्रदेश के गठन के रूप में। समझ में आ गई बात। तो विदर्भ की चर्चा होती है अलग राज्य के मांग के रूप में, बोडोलैंड, नॉर्थ ईस्ट से गोरखालैंड, कुकीलैंड, मिथिला, मध्य प्रदेश से विंध्य प्रदेश नाम के एक अलग राज्य के गठन की मांग समय समय पर आती है। अब सवाल उठता है जो हमारे एग्जाम के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि हमें अगर एक अलग राज्य बनाना है या राज्य की सीमा में परिवर्तन करना है, उसके नेम को चेंज करना है, तो वो जो प्रावधान है जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के किस आर्टिकल में मेंशन किया गया है। तो भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद तीन है, अनुच्छेद तीन अलग राज्य के गठन के बारे में प्रावधान देता है, नाम बदलने का प्रावधान देता है। जैसे 2011 से पहले उड़ीसा, यहाँ पे ध्यान समझिएगा 2011 से पहले कुछ ऐसा नाम हुआ करता था उड़ीसा, उड़ीसा, और इसका <coughs> नाम बदलकर 2011 के बाद से ओडिशा किया गया। तो सवाल उठता है ये किस आर्टिकल के तहत किया होगा? आंसर हो जाएगा हमारा अंडर आर्टिकल थ्री। इसके अलावा आंध्र प्रदेश से अलग करके तेलंगाना का गठन किया गया, किस आर्टिकल के तहत किया गया होगा? आर्टिकल थ्री। मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ को बनाया गया, किसके तहत किया गया? अंडर आर्टिकल थ्री। समझ में आ गई बात? तो कोई नया स्टेट बनाना हो, उसकी बाउंड्रीज को अल्टर करना हो या फिर राज्यों का नाम बदलना हो, वो सारा ही पावर केंद्र के पास है, पार्लियामेंट के पास है और उसे इंपावर करता है आर्टिकल थ्री। <coughs> इसके अलावा मैंने आपको एक, एक और चीज पहले बताई थी कि जो केरल स्टेट है, ये केरल राज्य भी अपना नाम बदलना चाहता है। केरल कहता है कि हमारे लैंग्वेज में केरल जैसा कोई वर्ड ही नहीं है, हमारा नाम केरल से बदलकर केरलम कर दीजिए, केरलम। ऐसे पश्चिम बंगाल से भी समय समय पर नाम बदलने की जो रिक्वेस्ट है वो केंद्र के द्वारा, केंद्र से की जाती रही है। तो ध्यान रखिएगा, ये हमारे एग्जाम के लिए सीधा पूछा जाएगा कि किस आर्टिकल के तहत नया राज्य बनाया जाता है, राज्यों को मर्ज किया जाता है। मानकर चलिए कल छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश को फिर से यूनाइट करना है, फिर से एक कर देना है, वो भी काम आर्टिकल तीन के तहत किया जाएगा। नया राज्य बनाना है, आंध्र प्रदेश से तेलंगाना बनाया आर्टिकल तीन के तहत, नाम बदलना है वो भी किसके तहत किया जाएगा? आर्टिकल तीन के तहत। अब यहाँ पे हम केवल ये देखते हैं कि आखिरकार अगर नया राज्य बनाना है तो उसके क्या-क्या स्टेप होते हैं। पहला स्टेप होता है कि नया राज्य अगर बनाना है तो संबंधित राज्य विधानसभा में अलग राज्य बनाए जाने से संबंधित एक प्रस्ताव पारित होगा। उस जो स्टेट लेजिस्लेचर है, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है, वहां पे एक प्रपोजल, एक प्रस्ताव पास होगा। जब वो प्रस्ताव पास हो जाएगा तो वो यूनियन कैबिनेट को भेजा जाएगा, केंद्रीय कैबिनेट की सहमति उस प्रस्ताव पर ली जाती है। अहम मसलों पर विचार के लिए एक मंत्री <coughs> मंत्री समूह का गठन <coughs> किया जाता है। मानकर चलिए मध्य प्रदेश अगर विंध्य प्रदेश को अलग करना है तो मध्य प्रदेश में सबसे पहले एक प्रपोजल आएगा मध्य प्रदेश की विधानसभा में। उस प्रपोजल को यूनियन कैबिनेट की सहमत ली जाएगी, यानी मोदी जी के मंत्रिमंडल से सहमत लेंगे। वहां से सहमत लेने के बाद मंत्रियों का एक समूह बनाया जाएगा और ये जो मंत्रियों का समूह है उस प्रस्ताव पर बारीकता से गहन विचार विमर्श करेगा। इसके बाद मंत्री समूह की सिफारिश आएगी और सिफारिश को केंद्र विधेयक का एक मसौदा तैयार करता है जिस पर कैबिनेट को दोबारा स्वीकृति ली जाती है। यानी सबसे पहले जो राज्य चाहता है कि उससे अलग करके एक नया राज्य बनाए, वो एक प्रस्ताव अपनी विधानमंडल में या राज्य विधानसभा में रखेगा। उसके बाद केंद्रीय कैबिनेट यानी मोदी जी की कैबिनेट से सहमति लेगा। उस पर फिर एक मंत्री, मंत्रियों के समूह एक बनाया जाएगा जो उस प्रस्ताव पर विचार विमर्श करेगा। उस प्रस्ताव पर जो भी विचार विमर्श होगा वो फिर से कैबिनेट को भेजेगा और कैबिनेट उस पर क्या करेगा, एक बार फिर से विचार विमर्श करेगा और स्वीकृति देगा। जैसे ही कैबिनेट ने उस प्रस्ताव को स्वीकृति दे दी, सिफारिशों को राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है। राष्ट्रपति इसे संबंधित विधानसभा में उसके सदस्यों की राय जानने के लिए भेजते हैं। राय जानने के लिए राष्ट्रपति द्वारा एक निश्चित समय सीमा तय की जाती है। तो मध्य प्रदेश ने प्रस्ताव भेजा, मंत्रियों का समूह गठित हुआ, उस प्रस्ताव पर मंत्रियों ने अपनी सिफारिश दी, फिर से इसे यूनियन कैबिनेट के पास भेजा गया। यूनियन कैबिनेट अगर उसे स्वीकृति दे देगा तो वो राष्ट्रपति के पास भेजा जाएगा। अब राष्ट्रपति इस प्रस्ताव पर अंतिम राय लेने के लिए जिस राज्य से यह मांग उठी है, जिस राज्य को अलग करना है, वहाँ पे फिर से एक प्रस्ताव भेजेगा कि आप अपनी राय दीजिए। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि राज्य के द्वारा वो प्रस्ताव वापस राष्ट्रपति के पास कितने दिनों के <coughs> भीतर भेजी जानी है, वो समय सीमा भी राष्ट्रपति ही निर्धारित करते हैं। और ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के तहत जोड़ा गया था। राष्ट्रपति को पांचवें संविधान संशोधन, ध्यान रखिएगा, फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1955 1955 के तहत ये शक्ति दी गई थी कि राष्ट्रपति यह तय करे कि वो समय सीमा क्या होगी, वो टाइम लिमिट क्या होगी जिसमें उस राज्य को प्रस्ताव वापस राष्ट्रपति के पास भेजना होगा। उसके बाद क्या होता है, बिल को मसौदे, बिल के मसौदे यानी ड्राफ्ट को वापस केंद्र के पास भेजा जाता है। मान लीजिए <coughs> राष्ट्रपति ने मध्य प्रदेश को प्रस्ताव भेजा, मध्य प्रदेश ने फिर से कुछ सिफारिशों के साथ राष्ट्रपति को वो प्रस्ताव तय समय सीमा के भीतर ही भेज दिया। अब राष्ट्रपति फिर से यूनियन कैबिनेट को भेजेंगे, बताएँगे कि देखिए मेरे पास ये सिफारिश आती है। उसके बाद जो है राज्य के विधायकों के राय को शामिल करते हुए गृह मंत्रालय एक फाइनल ड्राफ्ट तैयार करेगा और फाइनल ड्राफ्ट तैयार करने के बाद उसे पार्लियामेंट में प्रेजेंट किया जाएगा, संसद में पेश किया जाएगा। और संसद, पार्लियामेंट अगर साधारण बहुमत से, ध्यान रखिएगा सिंपल मेजॉरिटी से अगर उसे पास कर देता है तो गजट के नोटिफिकेशन के साथ ही उस राज्य का अस्तित्व आ जाता है। यानी एक बार अगर आप, मैं फिर से संक्षिप्त में समझाऊं, अलग राज्य बनाने की जो प्रक्रिया है भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन में दी गई है। सबसे पहले जिस राज्य से उस राज्य को अलग करना है वहाँ से एक प्रस्ताव पारित होकर यूनियन कैबिनेट के पास जाती है। यूनियन कैबिनेट उस पर विचार विमर्श करने के लिए मोदी जी का जो मंत्रिमंडल है उनमें से कुछ मंत्रियों का एक समूह बनाया जाएगा और उन मंत्रियों का जो समूह है <coughs> इस प्रस्ताव पर बारीकता से विचार विमर्श करते हैं। फिर उसके बाद जब ये फाइनल हो जाता है तो राष्ट्रपति को भेजा जाता है यह प्रस्ताव और राष्ट्रपति उस राज्य को, उस राज्य के विधानमंडल को, स्टेट लेजिस्लेचर को एक बार फिर से वो ड्राफ्ट भेजता है कि आप एक बार इनमें से जो है राय एक बार फिर अपनी दीजिए और एक समय सीमा निर्धारित करता है जिस समय सीमा के भीतर राज्यों को, राष्ट्रपति को वापस उस प्रस्ताव को भेजा जाता है। ये समय सीमा जो रखी गई है ये पांचवें संविधान संशोधन 1955 के तहत आर्टिकल तीन में जोड़ा गया था।
जैसे ही राष्ट्रपति के पास राज्य ने वापस अपना प्रस्ताव भेजा तो उस पर क्या और सिफारिश की गई है, इसको राष्ट्रपति फिर से मोदी जी के मंत्रिमंडल यानी यूनियन कैबिनेट को भेजेंगे। यूनियन कैबिनेट में जो गृह मंत्रालय होगा उस सिफारिश को चाहे तो शामिल कर सकता है या अपने अकॉर्डिंग जो उसे सही लगता है मॉडिफाई कर सकता है और एक फाइनल ड्राफ्ट बनाएगा एक बिल के रूप में, विधेयक के रूप में जो गृह मंत्रालय है वो पार्लियामेंट में टेबल करता है। संसद सिंपल मेजॉरिटी से, साधारण बहुमत से अगर उस बिल को पास कर देता है तो गजट में नोटिफिकेशन, गजट नोटिफिकेशन डेट से वो राज्य जो है अपने अस्तित्व में आ जाता है। ये पूरी की पूरी प्रक्रिया है एक नए राज्य गठन की, किस तरह से एक नया राज्य का गठन होता है और यही प्रोसीजर फॉलो किया जाता है नाम को बदलने के लिए। जैसे केरल और पश्चिम बंगाल समय समय पे कह रहे हैं कि केरल का नाम बदलकर केरलम कर दिया जाए और पश्चिम बंगाल कहता है कि हमारा नाम बदलकर बांग्ला कर दिया जाए, तो उसका भी सेम प्रोसीजर फॉलो किया जाता है। तो आज की क्लास में हम लोगों ने देखा कि आखिरकार क्यों चर्चा में है भील प्रदेश की मांग, इसके अलावा भील प्रदेश की मांग कब से शुरू होती है, भील प्रदेश की मांग के क्या कारण हैं, राजनीतिक रूप से हाशियों पर होना इसके एक बड़ा कारण बताया जाता है, मांग की क्या आलोचना हो सकती है और भारत के किस किस कोने से समय समय पर एक अलग स्टेट की डिमांड उठती आ रही है, नया राज्य बनाने की प्रक्रिया क्या होगी जो कि आपसे किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। जाते जाते क्वेश्चन को सॉल्व करते जाते हैं। By which amendment of constitution article 3 was amended to give the president the power to fix a time limit for seeking opinion of concerned state legislature on the bill relating to reorganization of states. किस संविधान संशोधन के द्वारा अनुच्छेद 3 में परिवर्तन कर राष्ट्रपति को यह शक्ति प्रदान की गई कि वे राज्यों के पुनर्गठन संबंधी विधेयक पर संबंधित राज्य विधानमंडल की राय हेतु समय सीमा निर्धारित करें। इसका सही आंसर क्या होगा, अभी अभी मैंने बताया, पर जाते जाते एक बार फिर से बता देता हूं कि जो फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट है 1955 का, पांचवा संविधान संशोधन जो है 1955 का, इसने आर्टिकल 3 में यह व्यवस्था दी, राष्ट्रपति को यह शक्ति दिया कि राष्ट्रपति स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन बिल का जो प्रस्ताव भेज रहे हैं कितने समय सीमा के भीतर राज्य को जो कंसर्न स्टेट है वो राष्ट्रपति को वापस भेजा जाएगा। तो टाइम लिमिट सेट करने की पावर राष्ट्रपति को पांचवें संविधान संशोधन 1955 के तहत किया गया। किस आर्टिकल में बदलाव किया गया था, आंसर हो जाएगा हमारा आर्टिकल 3। आई होप आप लोगों ने करंट इन शॉर्ट में इस वीडियो को एंजॉय किया होगा। जाते जाते एक बार आप सभी को फिर से बता दूं, इंग्लिश मीडियम का बैच ऑलरेडी ऑनगोइंग है। 4 जुलाई से जो नई इकाइयां हैं मेंस की उसकी बैच स्टार्ट हुई है। 8 जुलाई से कंप्लीट मेंस का बैच, 15 जुलाई से प्रीलिम्स का एक बैच स्टार्ट हुआ है और 29 जुलाई से प्री कम मेंस का एक बैच स्टार्ट हो रखा है। और इसके अलावा हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों का ही 3 इयर्स फाउंडेशन बैच जो है ऑनगोइंग है, आप इसमें जुड़ सकते हैं। इस लेक्चर की PDF आपको हमारे Aakar IAS official Telegram channel पर प्रोवाइड करा दी जाएगी। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी PDF के लिंक आपको सेंड कर दूंगा। मिलते हैं करंट इन शॉर्ट के अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद, जय भारत। Thank you everyone.